Question number four, question number four में आपके चार क्वेश्चंस दिए हुए हैं। कह रहा है कि सही विकल्प चुनिए और विकल्प को की पुष्टि कीजिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं, एक एक करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन, पहला दिया हुआ है nine sec square A minus nine tan square A बराबर है। तो इसको सॉल्व करके देखते हैं कि कौन सा होगा। तो आते हैं सॉल्यूशन पे। Nine sec square A minus nine tan square A, आप दोनों में देख रहे हैं कॉमन, कॉमन मतलब जिस ऐसा कोई अंक जो दोनों में जितने भी पद हो सब में जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं, कॉमन। तो यहाँ पे देख रहे हैं दोनों में क्या कॉमन, नाइन। तो नाइन जब कॉमन करेंगे तो बचेगा sec square A minus tan square A. ध्यान से देखेंगे ये sec square A minus tan square A की वैल्यू क्या होता है, वन होता है। इसको हमेशा याद रखेंगे कि sec square A minus tan square A की वैल्यू क्या होता है, वन होता है। तो ये आपका वैल्यू क्या हो जाएगा, नाइन, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चौथे का दूसरा देखते हैं क्वेश्चन सेकंड दिया हुआ है one plus tan theta plus sec theta और फिर सेकंड ब्रैकेट में दिया हुआ one plus cot theta minus cosec theta की वैल्यू क्या होगी। तो चारों ऑप्शंस में से हमको बताना है कि क्या होगा। तो इसको सॉल्व करके देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन लिखेंगे one plus tan theta plus sec theta, one plus cot theta minus cosec theta. Trigonometry में सबसे ज़रूरी होता है कि अप्लीकेशन, यानी कौन से फार्मूला यूज होगा। यहाँ पे जनरली देखें तो कोई भी फार्मूला यहाँ पे यूज होने वाला नहीं है तीनों आइडेंटिटी में से। इसका मतलब ये हो गया कि किसी और टर्म में लगेगा। तो जब कभी भी आइडेंटिटी नहीं यूज हो तो क्वेश्चन को मैक्सिमम आप क्या करेंगे, साइन और कॉस में कन्वर्ट करके लगाएंगे। तो यहाँ पे हम वन प्लस हम जानते हैं टेन थीटा को लिख सकते हैं साइन थीटा बटे cos theta plus sec theta को भी लिख सकते हैं one by cos theta plus one plus, sorry यहाँ पे इंटू है आपका वन प्लस ब्रैकेट में कॉट थीटा की जगह पे आप लिख सकते हैं कॉस थीटा बटे sine theta plus, sorry minus है यहाँ पे, कोसेक की जगह पे वन बाई आप क्या लिख सकते हैं साइन थीटा। अब जरा ध्यान दीजिए, इसके नीचे आप चाहें तो वन लिख सकते हैं, यहाँ भी आप चाहें तो वन लिख सकते हैं। तो one cos theta cos theta, यानी यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट में जब एलसीएम इसका लेंगे तो ये क्या आएगा कॉस थीटा, यानी कॉस थीटा का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा कॉस थीटा प्लस इन दोनों का हर समान है तो ये लिख देंगे साइन थीटा प्लस वन। फिर यहाँ पे जब ध्यान देंगे तो इस यहाँ भी डिनोमिनेटर का आपका जो निकालेंगे एलसीएम, यानी लस स यहाँ पे क्या आ गया साइन थीटा। तो साइन थीटा का वन में मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो गया साइन थीटा प्लस इन दोनों का हर समान है तो अंश को ऐसे ही लिख देंगे कॉस थीटा और माइनस है तो माइनस वन। ठीक है, अब हर का हर में गुणा करेंगे, अंश का अंश में गुणा करेंगे, तो देखते हैं क्या होता है। कॉस थीटा का साइन थीटा में मल्टीप्लाई करेंगे तो लिख सकते हैं sine theta into cos theta. पहले बाद में कैसे भी लिख सकते हैं, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट देखते हैं कॉस थीटा का साइन थीटा में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका होगा cos theta into sine theta. पहले कॉस का सारे टर्म में, कॉस का कॉस में करेंगे तो हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, फिर कॉस का माइनस वन में करेंगे तो माइनस कॉस थीटा। अभी पहले का हुआ। फिर नेक्स्ट देखते हैं साइन थीटा का साइन में करेंगे तो plus sine square theta, sine theta का कॉस थीटा में करेंगे sine theta into cos theta. ठीक है, अब ज़रा ध्यान देंगे साइन थीटा का माइनस वन में करेंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस साइन थीटा। अभी वन बचा हुआ है तो मैं यहाँ पे ऊपर लिख दे रहा हूँ, वन का साइन थीटा में करेंगे तो ये होगा साइन थीटा, और फिर वन का कॉस में करेंगे तो ये होगा प्लस कॉस थीटा। यहाँ पे प्लस वन का माइनस वन में हुआ तो माइनस वन। अब देखिए कैंसिल क्या क्या हुआ, यहाँ पे माइनस कॉस थीटा है और ये आपके क्या है प्लस कॉस थीटा, ये हो गया कैंसिल। यहाँ पे आपका प्लस साइन थीटा, ये माइनस साइन थीटा हो गया कैंसिल, प्लस माइनस हो जाता है कैंसिल। अब ध्यान देंगे कॉस थीटा साइन थीटा और यहाँ पे क्या है साइन थीटा कॉस थीटा, यानी दोनों क्या है सेम है, तो ये हो गया टू कॉस थीटा या साइन थीटा। फिर आप यहाँ जरा ध्यान से देखें तो कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस क्या हो जा रहा है साइन स्क्वायर थीटा, और इसकी वैल्यू क्या होती है वन। तो यहाँ पे नीचे लिखा गया है two cos theta sine theta plus one और यहाँ पे आपका क्या है माइनस वन, तो लिखेंगे माइनस वन। अब ये दोनों क्या हो गया प्लस माइनस कैंसिल, तो बचा आपका two cos theta into sine theta by sine theta into cos theta. ये दोनों आपस में क्या हो गया कैंसिल हो गया, आपका आंसर आ गया टू, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। फोर्थ का थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन आपका है sec A plus tan A first bracket में और सेकेंड ब्रैकेट में आपका है वन माइनस साइन ए, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखते हैं क्या होता है। क्वेश्चन लिख लिया जाए sec A plus tan A, फिर आपका है वन माइनस साइन ए। तो इसको कन्वर्ट नहीं करेंगे, सेक और टेन को हम किसमें कन्वर्ट कर लेंगे साइन और कॉस के टर्म में। यहाँ पे हम जानते हैं सेक ए का फार्मूला, आपको फार्मूला जो भी बताया गया है उसको लर्न होना चाहिए। Trigonometry में अगर आपको फार्मूले लर्न है तो क्वेश्चन बहुत आसानी से समझ आ जाते हैं। तो सेक ए की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं वन बाई कॉस ए। अगर यहाँ पे बी रहता तो बी लिखते, थीटा रहता तो थीटा, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। टेन ए की जगह पे हम लिख सकते हैं sine A by cos A.
और आपके सेकेंड ब्रैकेट में वन माइनस क्या है आपका साइन ए। आप ज़रा ध्यान देंगे कॉस ए कॉस ए, यहाँ डिनोमिनेटर इसका क्या है सेम है, और जब हर समान होता है तो अंश को हम क्या करते हैं ऐसे ही लिख लेते हैं। ये हो गया आपका साइन ए और यहाँ हो गया वन माइनस साइन ए। अगर हम यहाँ फ्रैक्शन का साइन लगा के बट्टे का चिन्ह लगा के वन लिख दें तो वैल्यू में कोई चेंजिंग नहीं होगा। अब यहाँ पे मैं एक फार्मूला यूज करने वाला हूँ, ज़रा ध्यान से देखेंगे। ये जो बन रहा है a plus B and a minus B, और हम जानते हैं कि अगर ए प्लस बी हो एक कोष्ठ में और एक कोष्ठ में ए माइनस बी हो तो वहाँ पे फार्मूला क्या होता है a square minus B square. तो यही फार्मूला मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ यूज। तो वन का स्क्वायर हो जाएगा और फिर बी, बी की जगह पे साइन ए, यानी हो जाएगा साइन ए का स्क्वायर बाई कॉस ए। तो ये हो गया आपका one minus sine square A by cos A. अब ज़रा ध्यान से देखें तो one minus sine square A equals to क्या होता है कॉस स्क्वायर ए, यानी इसमें आपको जगह जगह क्या यूज़ करना है, फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है, तो इसलिए फार्मूले लर्न रहे हैं आपके। तो कॉस ए से एक कॉस ए क्या हो गया कैंसिल, आपका आंसर आ गया कॉस ए, यानी ऑप्शन नंबर डी इसमें आपका क्या है सही है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर है, चौथे का चौथा question, one plus tan square A by one plus cot square A बराबर है। तो देखते हैं one plus tan square A by one plus cot square A. One plus tan square A अगर फार्मूला आपको याद हो ये किसका फार्मूला होता है सेक स्क्वायर ए का, और one plus cot square A formula होता है कोसेक स्क्वायर ए का, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे सेक की जगह पे आप क्या लिख सकते हैं वन बाई कॉस ए का whole square by one by आप लिख सकते हैं यहाँ पे साइन ए का होल स्क्वायर। क्यों? क्योंकि कोसेक का फार्मूला होता है वन बाई साइन ए और सेक का फार्मूला होता है वन बाई कॉस ए। अब इसको हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं one by cos square A और by one by sine square A. अब यहाँ ध्यान से देखने वाला बात यह है, आप इसको लिखें one by cos square A और इसको सिंप्लीफाई जब करते हैं तो अंश को हर में बदल देते हैं और हर को किसमें बदल देते हैं अंश में, तो ये हो जाएगा आपका sine square A by one, यानी ये हो गया आपका sine square A by cos square A. तो इसको आप चाहें तो ऐसे भी तो लिख सकते हैं sine A by cos A square, और sine A by cos A क्या होता है टेन ए, ऊपर स्क्वायर रहने देंगे, यानी ये कन्वर्ट किस में हो जाएगा आपका, इसको आप लिख सकते हैं टेन स्क्वायर ए, क्या आ जाएगा आपका टेन स्क्वायर ए, जो कि ऑप्शन नंबर आपका क्या है डी, बिल्कुल सही है।